आज के इस वीडियो में हम कुछ सेंटेंसेस सीखेंगे और ये सेंटेंसेस हम phrasal verb यूज़ करके बनाएंगे। देखिए, phrasal verb english का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और नेटिव स्पीकर्स अपनी कॉन्वर्जेशन में phrasal verbs बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और हम थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं जब हम phrasal verb को सेंटेंसेस में देखते हैं क्योंकि इनके मीनिंग्स थोड़े चेंज होते हैं। तो आज हम get ke phrasal verb सीखेंगे। गेट एक नॉर्मल सा वर्ब है लेकिन इसके वैसे ही बहुत ज़्यादा यूजेस बनते हैं। अगर हम इस नॉर्मल वर्ब को देखें तो इसके 40-50 मीनिंग्स बनते हैं जो हम डिफरेंटली अपनी कॉन्वर्जेशन में यूज़ करते हैं और फिर इसके साथ अगर हमारे प्रेपोजिशन लग जाए तो ये फिर phrasal verb बन जाता है और इसके मज़ीद मीनिंग्स बन जाते हैं। तो आज हम इसके अंदर 5 phrasal verb सीखेंगे get के। नंबर 1 है get across. Get across, get across mean किसी को समझाना, अच्छे तरीके से बात वाज़े करना, अच्छे तरीके से किसी दूसरे को बताना। जब आप पास्ट में बनाओ तो गॉट अक्रॉस कीजिएगा, कंटिन्यूस में बनाओ तो गेटिंग अक्रॉस कीजिएगा। ठीक है, example देखिए, he has no trouble getting his point across, यानी उसे अपनी बात समझाने में कोई मुश्किल नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ही हैज़ नो ट्रबल, उसे कोई मसला नहीं है, गेटिंग हिज पॉइंट अक्रॉस, अपनी बात समझाने में। एक और सेंटेंस देखें, I was trying to get across how much I admired them. I was trying to get across, मैं उन्हें समझाने की कोशिश कर रहा था, how much I admired them, कि मैं उन्हें कितना पसंद करता था, मैं उनको कितना पसंद, मैंने उनको कितना पसंद किया। get across मीन किसी को समझाना, अपनी बात वाज़े करना, अपनी बात क्लियर करना। नेक्स्ट है गेट अराउंड। गेट अराउंड ये हम तब यूज़ करते हैं जब हम ट्रैवल कर रहे हों, डिफरेंट प्लेसेस को विजिट कर रहे हों, घूम फिर रहे हों, उसके लिए यूज़ करते हैं गेट अराउंड। example देखिए, I will get around from town to town. ठीक है, मैं टाउन टू टाउन एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करूँगा, सफ़र करूँगा, एक जगह से दूसरी जगह जाऊँगा। I will get around from town to town. एक और सेंटेंस देखें, last year I got around the whole city. पिछले साल मैंने पूरा शहर ट्रैवल किया था, पूरा शहर सफ़र किया था, पूरा शहर घुमा फिरा था। Last year I got around the whole city. Past का है इसलिए गॉट आया है। ठीक है, तो गेट अराउंड मीन्स घूमना फिरना, ट्रैवल करना, दूसरी मुख्तलिफ जगहों पर जाना। नेक्स्ट है get ahead. Get ahead, get ahead mean होता है कि आप किसी भी काम में बहुत कामयाब हो जाओ। कोई भी काम हो, चाहे एजुकेशन हो, बिजनेस हो, जॉब हो, कोई प्रोजेक्ट हो, आप उसके अंदर कामयाब हो, सक्सेसफुल हो। जैसे कि मैं कहूँ, I will get ahead at work with this project. I will get ahead, मैं कामयाब हो जाऊँगा, at work with this project, इस प्रोजेक्ट के ज़रिए से अपने काम में। I will get ahead at work, मैं अपने काम में कामयाब हो जाऊँगा, विद दिस प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट की वजह से, इस प्रोजेक्ट की मदद से, इस प्रोजेक्ट से। He got ahead in his business, उसे अपने बिजनेस में कामयाबी मिली या वो अपने बिजनेस में बहुत कामयाब हुआ। He got ahead in his business.
तो get अहेड मीन्स कामयाब होना। नेक्स्ट है get at get at get at means होता है आप किसी को क्रिटिसाइज़ करो, तनकीद करो और बार बार करो, ठीक है? यानी आप किसी को बुरा भला कहो, तनकीद करो और बहुत दफ़ा करो, बार बार करो, उसके लिए आप यूज़ करोगे get at example देखें the boss always gets at me मेरा बॉस हमेशा मुझे तनकीद करता है, हमेशा मुझे बुरा भला कहता है। I don't know मैं नहीं जानती। Why he behaves like that कि वो मेरे साथ ऐसा क्यों करता है? उसका रवैया मेरे साथ ऐसा क्यों है? My boss always gets at me present simple का सेंटेंस है और रोज़ाना उसके साथ ऐसा होता है। थर्ड पर्सन सिंगुलर है हमारा सब्जेक्ट जो है बॉस इसलिए गेट में एस लगा है gets my boss always gets at me मेरा बॉस हमेशा मुझे तनकीद करता है। I don't know मुझे नहीं पता। Why he behaves like that वो ऐसा क्यों करता है? एक और सेंटेंस देखें। My father got at me last night कल मेरे वालिद ने ना मुझ पर बहुत तनकीद की, मुझे बहुत बुरा भला कहा, बहुत क्रिटिसाइज़ किया। My father got at me last night तो get at मीन्स किसी को तनकीद करना और बार बार करना। नेक्स्ट है get away get away get away means किसी जगह से चले जाना, फ़रार हो जाना, किसी भी जगह से निकल जाना। For example she usually gets away from the crowd she usually gets away from the crowd वो क्या करती है? अमूमन जहाँ रश होता है ना, वहाँ से चली जाती है। She usually gets away from the crowds अमूमन अक्सर जहाँ पे भी रश होता है, वो वहाँ से चली जाती है। यहाँ पे भी शी है और उसकी हैबिट है प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस है, इसलिए गेट्स आया है। एक और सेंटेंस देखें। He wants to get away from sorrows वो अपने दुखों से ना फ़रार चाहता है। वो अपने दुखों से पीछा छुड़ाना चाहता है। वो अपने दुखों से, अपने गमों से भाग जाना चाहता है। He wants to get away from sorrows next है get down to get down to get down to means होता है कि आप किसी का भी कोई काम है, कोई चीज़ है, उसे ब्रीफली चेक करो। ठीक है? उसको जो है बस आप जल्दी जल्दी चेक कर लो। ब्रीफली देखो कि वो काम कैसा है। अमूमन ये हम तब यूज़ करेंगे जब हमारे पास कोई ड्यूटी वगैरह हो उसके लिए। जैसे मैं कहूँ let's get down to work चलो काम चेक कर लेते हैं। Let's get down to work चलो जो भी काम है, जो भी वर्क है उसको देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। एक और सेंटेंस देखें। एक और सेंटेंस देखें। The manager gets down to our work हमारा मैनेजर हमारा काम चेक करता है। द मैनेजर या our manager gets down to our work हमारा जो भी काम है वो हमारा मैनेजर देखता है, वो चेक करता है। तो गेट्स डाउन टू मीन्स किसी भी काम को चेक करना ब्रीफली get away मीन्स किसी भी जगह से चले जाना, निकल जाना, फ़रार हासिल करना। Get at मीन्स क्रिटिसाइज़ करना और बहुत ज़्यादा करना बार बार करना। गेट अहेड मीन्स किसी भी काम में कामयाब होना।
Get around means travel करना, घूमना फिरना, एक जगह से दूसरी जगह जाना और get across मीन किसी को कुछ समझाना। तो ये get ke phrasal verb हैं, बहुत ईजी हैं, इनको याद कीजिए, सेंटेंसेस बनाइए, अपनी कॉन्वर्जेशन में यूज़ कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। Keep staying with us. Thanks for watching.